Hey guys, welcome back. आज सुबह सुबह ब्लॉग का शुरुआत हो रहा है shopping से, crockery shopping. तो सुबह सुबह ही मैं आ गई हूँ Gariahat Shopping करने, क्योंकि दुर्गा पूजा सामने ही है तो बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाता है दोपहर में, फिर शाम में भी, तो उसमें shopping करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। और मुझे crockery कुछ आइटम चाहिए था जो मुझे अमेज़ोन और मीशो से नहीं मिल पा रही थी, तो मैंने सोचा गरियाहाट में जाके मैं लेके आती हूँ। और मुझे घर सजाना बहुत पसंद है, अच्छे प्लेट में खाना, अच्छे अच्छी चीज़ें घर पे रखना मुझे बहुत बहुत पसंद है। तो यहाँ पे मैंने shopping तो बहुत सारी किया है, क्या किया है आपको घर जाके मैं बताऊंगी। और बहुत अच्छा लगा आज मुझे, I love it.
Two hours later.
घर आने के बाद मैंने थोड़ा रेस्ट किया, थोड़ा बहुत कुछ काम था वो सारे चीज़ भी किया, फिर बाबू लोगों को खाना वाना खिलाया। और उसके बाद मैंने ब्लिंकिट में भी थोड़ा कुछ ऑर्डर दिया था। एक्चुअली ब्लिंकिट और स्विगी मार्ट ये दोनों साइट मेरा बाज़ार है। मैं रोज़ कुछ ना कुछ ऑर्डर देती हूँ जो भी मुझे नहीं मिलता है, या फिर जब मैं बाज़ार जाती हूँ तब मैं लेके आती हूँ। बट पॉसिबल नहीं होता है कि रोज़ रोज़ आप बाज़ार जाओ, इसलिए मैं थोड़ा बहुत रोज़ सामान मंगवा लेती हूँ। और हाँ, चीज़ से ना प्रोटीन मिलता है, तो आप लोग भी चीज़ डाइट पे ऐड कर सकते हो। और अभी पूजा चल रही है ना, कुछ प्रमोशन करना होगा, इसलिए इतना सारा मुझे स्टिकर भेजा है। अभी जब भी मैंने ब्लिंकिट से ऑर्डर किया है तो यही सारे मिल रहा है। मेरे घर पे जो लड़का काम करता है उसका ना बर्थडे है, और हर साल ना मैं उसका बर्थडे पे खीर बना के उसको देती हूँ, उसको बहुत अच्छा लगता है। वो बोलता भी है आप ही मुझे आपके हाथ से खीर खाना है। फर्स्ट टाइम मुझे केक दिया था तो बोला था आप ही मुझे खीर पसंद है, तो मैं उसको बना के देती हूँ, तो उसके लिए मैं कल बनाऊँगी। हमारे आसपास में जो लोग काम करते हैं, जिसकी वजह से हमारे लाइफ थोड़ा सा इजी हो जाता है, उन सबको भी उतना रिस्पेक्ट देना चाहिए, प्यार देना चाहिए, क्योंकि हमारे छोटे से कुछ करने से ना वो लोग बहुत खुश होते हैं। और वैसे भी जो लोग हमारे अंडर में काम करते हैं वो भी मेहनत कर रहे हैं। वैसे तो हम लोग बैठे-बैठे उसको पैसा नहीं देते हैं, तो हर एक का ना काम का रिस्पेक्ट करना चाहिए। जैसे हम लोग किसी के अंडर में काम करते हैं, काम कर रहे हैं तभी पैसा मिल रहा है। बचपन से मैंने अपना दादी को, दादा को, मेरा पापा को, बड़े पापा, छोटे पापा, सबको देखा है कि घर पे जो हेल्पर होते हैं इतना प्यार से बात करना, रिस्पेक्ट करना। तो मैंने भी उन्हीं से ही सीखा है कि सबसे प्यार से बात करो, रिस्पेक्ट देंगे तो रिस्पेक्ट भी मिलेगा, चाहे वो कोई भी हो। पता नहीं क्यों कुछ दिन से मेरा दिमाग में ये चीज़ चल रहा है कि मैं अपना हेयर को थोड़ा शॉर्ट करवा लूँ, क्योंकि मेरा हेयर का जो कट है ना वो थोड़ा सा लेयर कट में है, तो मैं पीछे से चाहती हूँ कि एकदम से स्ट्रेट हो जाए। स्ट्रेट करने के लिए उसको और थोड़ा सा शॉर्ट करना पड़ेगा, तो ये चीज़ करना ठीक होगा क्या? आप लोग मुझे कमेंट करके थोड़ा सजेस्ट करना, बोलना थोड़ा, क्योंकि मैं तो कंफ्यूज हूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। अगर मैं स्ट्रेट करूँगी तो फिर लेंथ छोटा हो जाएगा, पर सोच भी रही हूँ कि लेंथ छोटा हो जाएगा तो ग्रो भी तो हो जाएगा ना, तो समझ में नहीं आ रहा है। कभी-कभी सोच रही हूँ जाके कट कर लूँ, कभी-कभी सोच रही हूँ कि नहीं Samrin मत जा। आप लोग भी तो मेरा दोस्त हो, तो आप लोग ही मुझे सजेस्ट करो कि मुझे क्या करना चाहिए। एक बात बोलूँ, आज भी जब मैं कुछ ख़रीदती हूँ ना, जैसे crockery आइटम हो गया, बहुत ही छोटा सा चीज़ है पर मेरे साथ बहुत ज़्यादा एक इमोशनल कनेक्ट है, क्योंकि जब मेरे पास उतना पैसा नहीं होता था, जब मैं हॉस्टल में रहती थी, बट मुझे शौक़ था कि मैं अच्छे प्लेट में खाऊँ, अच्छे कप में चाय पीऊँ, तो मैं क्या करती थी, जो टेन रुपीज़ वाला जो लोकल ट्रेन से मैं आना जाना करती थी, तो वहाँ पे ना टेन रुपीज़ वाला प्लास्टिक का सामान मिलता था, तो प्लेट में बीस पच्चीस रुपया लेता था एंड कप गिलास में टेन रुपीज़ तक आ जाता था। तो मैं वो ख़रीदती थी और हर मंथ ख़रीदती थी, जब जब पापा पैसा भेजता था थोड़ा बहुत, तो उसी से मैं खाती थी। मुझे इतना शौक़ था और सोचती भी थी, जब जब साइड में देखती थी कुछ ऐसा crockery शॉप, तब मैं सोचती थी कि एक दिन तो मैं ये वाला भी लूँगी। और आज जब कुछ ख़रीदती हूँ ना तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है कि नहीं Samrin तुमने तो ख़रीदा है, और अपने पैसे से ख़रीदती हूँ तो और ज़्यादा अच्छा लगता है। मुझे बहुत ज़्यादा इमोशनल भी होती हूँ साथ ही साथ में, और आपको पता है मैं हर टाइम हर कोई चीज़ लेती हूँ मैं बहुत रोती हूँ, क्योंकि मैं बहुत सेंटी हूँ तो थोड़ा सा हो जाता। और ये रहा मेरा shopping. ऐसा नहीं लग रहा है कि कुछ ज़्यादा ही shopping कर लिया, पर कोई बात नहीं Samrin, ठीक है, क्योंकि मैं कभी भी घर के सामान के लिए कभी भी रिग्रेट फील नहीं करती। और ये जो फ्लावर वाला जो टी कप है ये ना बहुत अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है, क्योंकि ये मैंने पिंटरेस्ट में भी देखा था, तो आज मुझे मिला तो मैंने ले लिया। एक्चुअली एक ब्रांड ने भी मुझे सेंड किया है, पर अभी तक मैंने उसको unboxing नहीं किया है। वो थोड़ा सा शायद डीप पिंक होगा। एनीवेज, और ये सारे जो मैंने चीज़ें लिया है सिर्फ और सिर्फ अपने खाने पीने के लिए। मुझे सैलड खाना है तो मैं अच्छे बोल में खाऊं, मुझे बहुत अच्छा लगता है, मोटिवेशन मिलता है। ये एक टाइप का मोटिवेशन है मेरा। और ये बड़ा वाला जो देख रहे हो कांच का, ये सिर्फ और सिर्फ अपने मेरे फेस को डिप करने के लिए लिया है, जो आइस में फेस डिप कर किया जाता है उसके लिए लिया है, ताकि मैं सुबह सुबह करूँ, ताकि थोड़ा पफीनेस वगैरह चला जाए। एंड जो आइस से डिप करने से ना स्किन भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो बहुत टाइम से सोचा था तो आज मैंने ले लिया। बहुत टाइम बाद ऐसे मैंने लोकल मार्केट से shopping किया, पर ये सारे चीज़ कितना एक्सपेंसिव है। हम लोग सोचते हैं कि ऑनलाइन में एक्सपेंसिव है, ऐसा नहीं है। मार्केट में आजकल कोई चीज़ सस्ता नहीं मिलता है, बहुत एक्सपेंसिव है।
बट हाँ, क्वालिटी वाइज अगर देखा जाए तो टेन ऑन टेन है, बहुत अच्छा क्वालिटी है। और वो अंकल लोगों को मैं बोल रही थी कि इतना दाम है, इतना दाम है, तो बोल रहे कि इसका क्वालिटी देखिए आप, तो सच में क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो मैंने सोचा कि ठीक है ले लेती हूँ अब जब आ गई हूँ। और वैसे करते करते अच्छा खासा मैंने खर्चा भी कर दिया, पर चलो ठीक है कोई बात नहीं। और ये फर्नीचर लेने का ना एक ही मेरा मकसद था, जो पीछे वाला है वाइट वाला, ये वाला, तो ये ना लिया था सिर्फ crockery रखने के लिए, ताकि अच्छे से सामान रख पाऊँ, टूटे फूटे ना, और मैं यूज़ भी कर पाऊँ। वैसे तो मेरे पास crockery बहुत आइटम है, वो मैंने बॉक्स में अच्छे से रैप करके वो मैंने बॉक्स पलंग के नीचे रखा हुआ है, छः सात बॉक्स होगा, बट वो सारे चीज़ अभी मैं खोल भी नहीं सकती, इतना अच्छे से मैंने उसको रैप किया है बबल रैप से जब मैं शिफ्टिंग कर रही थी। वो जब परमानेंट कहीं पे सेट हो जाऊंगी कि अब कहीं पे शिफ्ट नहीं करना है तभी कर सकते हैं, बिकॉज़ अभी रखने के लिए जगह भी नहीं है और वो ओपन नहीं कर सकती है तो मैं कुछ यूज़ भी नहीं कर पा रही थी। इसीलिए मैंने सोचा कि कुछ सामान मैं ख़रीद लेती हूँ, यही सारी चीज़ अभी यूज़ करती हूँ। मेरी जितनी सारी सिस्टर वीडियो देखती है, आप लोगों को मैं एक ही चीज़ बोलूँगी, मैं क्या कर रही हूँ, मेरा लाइफस्टाइल क्या है, उसमें फोकस मत करो, अपने ऊपर फोकस करो। और मेरे से एक चीज़ सीखो कि मैं अगर एक छोटा सा सेमी टाउन से उठ के आके कुछ कर सकती हूँ, बिग सिटी में आके अपने आप को मैं अच्छे से टेक केयर कर सकती हूँ, तो आप लोग क्यों नहीं कर सकते हो। बस थोड़ा सा हिम्मत की ज़रूरत है, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस की ज़रूरत है। ज़िंदगी में जो चीज़ चाहिए, जो कमाना है, नाम कमाना है, पैसा कमाना है, उससे कभी हिचकिचाहट मत रखो। लोग क्या बोलेंगे, लोग क्या सोचेंगे, घर वाले नहीं समझ रहे, परमिशन नहीं दे रहे हैं, तो घर वालों के एक चीज़ बोलोगे तब कि पढ़ाई लिखाई क्यों करवा रहे हो, और मैं जो जो चीज़ चाहूँगी वो सारे चीज़ फुलफिल करोगे ना आप लोग। एंड घर वाले दो दिन के बाद, तीन दिन के दिन आपको बोलेगा ये नहीं दे पाएंगे, ये नहीं कर पाएंगे, तब आप बोलना कि आप लोग तो हर चीज़ के लिए जब मना करते हो तो मुझे क्यों अपने ज़िंदगी जीने नहीं देते हो। शादी से पहले हर एक लड़की को कुछ वक्त हर एक माँ बाप को ना थोड़ा सा छोड़ देना चाहिए कि अपने लाइफ जी लो, दुनिया देख लो, कुछ सीख लो, क्योंकि शादी के बाद भी आपको और ज़्यादा स्ट्रांग बनाता है। जो लड़कियां चार दीवारी के अंदर रह जाती है ना, ना दुनिया देख पाती है, ना लोगों को समझ पाती है, ना कोई एक्सपीरियंस होता है, ना कुछ कर पाती है, कठपुतली बन के रह जाती है। पहले माँ बाप के इशारों में नाचो, उसके बाद हस्बैंड का, एंड जॉइंट फैमिली में अगर शादी हो गया अल्लाह, तब तो पूरा खानदान के इशारों पे नाचना होता है। ऐसा नहीं है कि हर घर ऐसा होता है, कुछ कुछ घर तो बहुत अच्छा होता है माशाल्लाह, पर कुछ कुछ घर ऐसा होता है कि एक लड़की को मरते दम तक वो किसी और पे ऊपर डिपेंड होके ज़िंदगी जीना होता है। पर ऐसा क्यों करना है? 2024 चल रहा है तो हम लोगों को भी अपने बारे में सोचना चाहिए ताकि प्राउडली हम लोग भी बोल सके कुछ कि हाँ भाई मैंने अपने ज़िंदगी में कुछ किया है। और ट्रस्ट मी, आप जब 500 रुपया भी कमाओगे ना जिस दिन अपने अपने बलबूते पे, आपको इतना ज़्यादा हैप्पीनेस फील होगा, प्राउड फील होगा, वो जो मोमेंट होगा ना वो आपका होगा। वीडियो शूट करते करते ना घर भी बहुत ज़्यादा मेस हो जाता है, जो बिहाइंड द कैमरा होता है। बीटीएस कभी किसी दिन दिखा दिया ना तो आप लोग भी सोचोगे कि ये यूट्यूबर लोगों का ज़िंदगी कैसा होता है। बहुत हार्ड वर्क होता है। एक तो वीडियो शूट करो, ऊपर से वीडियो का पीछे भी जितना मेस होता है वो सारी चीज़ को क्लीन करना, मैनेज करना, मतलब इतना समझ लो कि मैं जॉब करती हूँ ना तो जॉब मेरा उतना हार्ड नहीं है जितना यूट्यूब का काम है। तो जो लोग यूट्यूबर है, यूट्यूब में काम करता है, 24/7 आपका ब्रेन चलेगा। जब आप सोओगे भी ना तभी भी यूट्यूब का ध्यान रहता है, कंटेंट का ध्यान रहता है, इतना ज़्यादा हार्ड होता है। एंड मैंने कुछ ना skin care new new product order दिया था, तो वही सारी चीज़ का भी unboxing कर रही हूँ। और आप लोग पूछते हो ना कि ऑयली स्किन के लिए, ड्राई स्किन के लिए, नॉर्मल स्किन के लिए कौन सा क्या प्रोडक्ट। और जो संडे वाला ब्लॉग होगा ना उस ब्लॉग में रिकमेंडेशन आप लोगों को मैं दे दूँगी कौन सा प्रोडक्ट कौन सा स्किन के लिए अच्छा है। और प्रोडक्ट वही सारी चीज़ बोलूँगी जो मैं यूज़ करती हूँ और मुझे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं हुआ है, बिकॉज़ मेरा सेंसिटिव स्किन भी है। और बाकी मार्केट में और भी प्रोडक्ट है जो अच्छा है, आप लोगों को जो सही लगे आप लोग भी यूज़ कर सकते हो, बट मैं मेरे तरफ से जो होगा वो मैं बता दूँगी। और मैंने ना ईयरपॉड भी लिया है, मेरा ईयरपॉड खो गया था जिम में ही, और इसको सिक्स मंथ हो गया है खो गया है, जिसमें मुझे बहुत प्रॉब्लम हो रहा था। खास करके मैं जिम में जब वर्कआउट करती हूँ उस टाइम अगर कुछ कॉल आता है, कुछ आता है तो बहुत प्रॉब्लम हो जाता है, बार बार फ़ोन के पास जाना होता है। तो थोड़ा-थोड़ा पैसा मैं बहुत टाइम से थोड़ा-थोड़ा सेविंग कर रही थी। ऐसा नहीं है कि मैं एकदम झट करके कुछ भी बिग जो अमाउंट का चीज़ होता है मैं नहीं ले पाती हूँ, क्योंकि मुझे बैक में भी तो बहुत सारा चीज़ सोचना होता है ना। ऐसा तो नहीं है कि आप पैसा कमा रहे हो कुछ भी ले लो, आपको घर चलाना होता है, खुद का मंथली का खर्चा होता है, फिर मेरे पास पेट्स है, घर का रेंट है, बहुत सारा चीज़ें सोचना होता है। थोड़ा सा बिग बजट वाला अगर चीज़ होता है तो मैं क्या करती हूँ, हर मंथ थोड़ा थोड़ा पैसा मैं साइड कर देती हूँ, फिर जब वो पूरा इकट्ठा हो जाता है तब ले लेती हूँ। तब ना उतना समझ में भी नहीं आता है और इजीली वो चीज़ मैं ले भी लेती हूँ। और एक बार में अगर पैसा निकलता है तो भाई साहब मैं रात में सो नहीं पाती हूँ कि Samrin चला गया। और मैं कोई भी चीज़ लेती हूँ मैं बहुत ज़्यादा खुश होती हूँ और अल्लाह पाक का शुक्रगुजार होती हूँ कि यार Samrin तुमने ले लिया, क्योंकि मेरे लिए हर एक चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर करता है। और ये रहा सारे प्रोडक्ट जो मैंने ऑर्डर दिया था। और आप लोग देख रहे हो एक्वालॉजिका का कितना सारा सनस्क्रीन मैंने ऑर्डर दिया है। ज़्यादा तक सनस्क्रीन ही है, एक्वालॉजिका का भर भर सनस्क्रीन है और डॉक्टर सेट का भी है। अभी स्प्रे वाला जो सनस्क्रीन आया है डॉक्टर सेट का न्यू, और वो थोड़ा बहुत न्यू प्रोडक्ट भी आ, मैंने मास्क एक जो है वो मैंने ऑर्डर दिया था पर्पल कलर का। फॉक्सटेल ब्रांड का मैंने कुछ वैसे यूज़ नहीं किया SKIN care product, but ये मुझे फेस मास्क यूज़ करना था क्योंकि इसका ना अभी बहुत ज़्यादा हाइप है, तो देखना तो पड़ेगा ना कि क्या इसमें खासियत है। बस यही सारे प्रोडक्ट। और गुड वाइब्स का ना बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। जो लोग मुझे पूछते हो ना कि थोड़ा सा कम रेंज में बताओ कुछ अच्छा प्रोडक्ट, कुछ स्किन केयर, देखो गुड वाइब्स एक ऐसा प्रोडक्ट है आपका बजट फ्रेंडली है एंड थ्री हंड्रेड के अंडर में हर एक चीज़ मिल जाएगा ए टू जेड। एंड जो इंग्रेडिएंट्स है ना बहुत ही अच्छा है, नेचुरल है। पता है वो इतना ज़्यादा पॉपुलर क्यों नहीं है? क्योंकि सोशल मीडिया में उसका ज़्यादा ऐड नहीं है, क्योंकि गुड वाइब्स ज़्यादातर इन्फ्लुएंसर को उतना ज़्यादा रीच नहीं करता है, या जो पैसा नहीं देगा उसके बारे में बात क्यों करेगा, राइट। एक्वालॉजिका के साथ मैंने इंस्टाग्राम पे कोलैब किया है, बहुत अच्छा ब्रांड है, पहले से ही मैं यूज़ करती हूँ। और जो सारे ब्रांड मैं यूज़ करती हूँ या फिर फ्यूचर में भी काम करूँगी, जो अच्छा प्रोडक्ट होगा उसी के बारे में ही बात करेंगे, उसी का ही प्रमोशन करेंगे। अदरवाइज़ ऐरा गैरा दो पैसे के लिए मैं कोई भी ब्रांड का मैं सूट नहीं करूँगी। एक इन्फ्लुएंसर का गलत ऐड किसी का लाइफ डिस्ट्रॉय भी कर सकते हैं। बहुत सारा ऐसा प्रोडक्ट है, स्किन डैमेज कर देता है, हेयर को पूरा टकला कर देता है। तो किसी का कॉन्फिडेंस को डिस्ट्रॉय करना है दो पैसा के लिए, ऐसा काम करने तो मैं यूट्यूब में बिल्कुल भी नहीं आई हूँ। क्योंकि किसी का दिल का जो हाई होता है ना, मुझे पता है कि स्किन कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है एक लड़की के लिए। तुमको कोई ट्रस्ट करके सब्सक्राइब कर रहा है, तुमको कोई कमेंट कर रहा है, तुमको कोई अपना वक्त दे रहा है, तो ये सारे चीज़ का रिस्पेक्ट करना चाहिए। पैसा तो देखो, पैसा तो हर एक चीज़ में हम लोग कमा सकते हैं, चाहे कोई भी काम करके, पर पैसा ऐसा कमाओ इज्जत के साथ और आप सीना ठोक के बोल सको हाँ मेरा काम वैसा है। और पैसा भी वैसा कमाओ ताकि आप वो चीज़ के लिए सुकून से सोच सको कि किसी को अपने हर्ट नहीं किया है। मैं तो बहुत गिल्ट में चली जाती हूँ, कुछ भी गलत कुछ हो जाता है तो मेरे से तो ये सारे चीज़ नहीं होगा इंशाल्लाह, और ना मैं कभी फ्यूचर में करूँगी भी। और आप लोग, आप लोग ने तो मुझे दीदी माना है, मुझे बहन मानते हो, मुझे दी आप ही बुलाते हो, तो आप लोग मेरे लिए क्या हो, मैं कभी काश मैं आप लोगों को कुछ वर्ड से बता सकती। मैं अभी कुछ बोलने जाऊंगी तो मैं रो दूंगी, मैं बहुत ज़्यादा रोदलू हूँ, थोड़ा प्यार मिलता है तो मैं बहुत ज़्यादा ये मतलब मैं क्या बोलूँ, मैं क्या हो जाती हूँ, क्योंकि अरे यार छोड़ो। एनीवेज मैं अभी बना रही हूँ टोमेटो सूप। आपको विटामिन सी की ज़रूरत है ना, आप कुछ मत करो, कुछ सप्लीमेंट मत लो, टोमेटो सूप पियो।
टमाटो सूप में कोई भी मसाला वगैरह डालना मत, तो टमाटो सूप में कोई ऑयल भी यूज़ मत करना, घी भी मत यूज़ करना। बटर करोगे तो उसका टेस्ट अच्छा आएगा। लहसुन को थोड़ा सा बटर में थोड़ा सा सौते कर लो, उसके बाद टमाटो जूस को डाल लो, जो भी प्यूरी आप बनाओगे। उसके बाद घर पे जो भी आपका होगा ना, जैसे ब्लैक पेपर हो गया, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स हो गया, थोड़ा सा ऑरिगानो हो गया, बस ये सारी चीज़ डाल के अच्छे से उसको बॉईल करना है, उसका थिकनेस आ जाएगा। और किसी को अगर कुछ ज़्यादा ही थिकनेस चाहिए तो कॉर्नफ्लावर थोड़ा सा डाल सकते हो, पर ना डालोगे तो ही अच्छा है। तो मुझे भूख लग गया काम करते करते, तो मैंने सोचा थोड़ा सा टमाटो सूप पिया जाए ताकि लाइट भी हो और हेल्दी भी रहे। तो आप लोग भी पीना, टेस्टी लगेगा।
Later that same evening.
सो गाइस, शाम हो चुका है, मैं रेडी भी हो चुकी हूँ। दो घंटा मैं सो भी गई थी, थोड़ा काम वाम करके खाना वाना खा के नहा भी लिया था, सब कुछ कर लिया था। और मैं थोड़ा आज थोड़ा थक गई थी क्योंकि जैसा दिखता है ना हैप्पी हैप्पी लाइफ वैसा नहीं है। चार दिन से मैं दो घंटा एक घंटा करके सो रही हूँ क्योंकि मेरा प्रेजेंटेशन है ऑफिस में एक, जिसके कारण मुझे दिन रात एक करना पड़ रहा है, बहुत काम करना पड़ रहा है। पर ठीक है, जब तक कंफर्ट जोन से आप नहीं निकलोगे, आपका आराम को नहीं छोड़ोगे और आपका आराम को हराम नहीं करोगे, तब तक आप कामयाब नहीं बन सकते हो। तो इसीलिए काम जो भी करो, जो भी फील्ड में हो, जो भी प्रोफेशनल में हो, सिर्फ दिन रात एक कर दो और इतना साइलेंटली काम करो कि आपका कामयाबी शोर मचा दे। और कोई भी प्रोफेशनल आप सिलेक्ट करो, काम ऐसा करो कि आपके काम से किसी को फ़ायदा हो, कुछ सीखने मिले। और सोशल मीडिया में हो तो बहुत ही ध्यान से काम करना ताकि आपके काम किसी को हर्ट ना करे, किसी को गलत इन्फॉर्मेशन ना दे एंड आपके काम से कोई सीखे कुछ, ताकि उसका फ़ायदा हो और आपको भी अच्छा लगे। मुझे थोड़ा कॉमेडी मूवी अच्छा लगता है और अक्षय कुमार का मूवी मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि कॉमेडी होता है। वैसे शाहरुख खान, सलमान खान का भी मैं मूवी देखती हूँ। और वीकेंड में मैं एक दिन या फिर कभी-कभी दो दिन ही होता है, सैटरडे संडे भी होता है, मैं बाहर निकलती हूँ क्योंकि काम करती हूँ तो खुद को पैम्पर करना, खुश रखना ही मेरे ज़िंदगी का मकसद है और क्या है, कौन ही करेगा। सो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं थोड़ा सा बाहर निकलूँ, घूमूँ फिरूँ, थोड़ा सा लाइफ को एंजॉय करूँ क्योंकि ये जो वक्त है वो जब निकल जाएगा तो वापस तो नहीं आनी है। एंड शादी के बाद तो लाइफ तो बहुत चेंज हो जाता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाता है। तो अभी जो मैं कर पा रही हूँ, शादी के बाद शायद वो सारी चीज़ करूँ, बट थोड़ा सा शायद उतना नहीं कर पाऊँ। तो इसलिए ज़िंदगी जी लो। सारी जो सिस्टर मेरे वीडियो देख रही है, आप लोगों को मैं एक ही चीज़ बोलूँगी कि आप लोग खुद के ऊपर पहले कॉन्फिडेंस रखो, डीमोटिवेट तो होना ही नहीं है। कभी अगर डीमोटिवेट हो भी जाओगे ना, मेरा कोई एक वीडियो देख लेना, मोटिवेट इंशाल्लाह हो जाओगे।
और उससे भी नहीं काम बने तो मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज करना, मैं बात करूँगी आप सबसे, ठीक है। वैसे तो मेरे को बहुत सारी मेरी बहनें मैसेज करती है, हम लोग तो बात भी करते हैं, और कभी भी कोई भी प्रॉब्लम हो मैं तो हूँ ही साथ में। तो खुश रहो, अच्छे से रहो और अपने लाइफ में बहुत तरक्की करो। मैं चाहती हूँ कि मेरी सारी जो सिस्टर जो वीडियो देखती है खुश रहे, हेल्दी रहे, लाइफ में तरक्की करे, आगे बढ़े। तो चलो वीडियो को ख़त्म करते हैं, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। वीडियो को लाइक SHARE सब्सक्राइब कर देना। Bye, love you all, bye.